नमस्कार सनातन प्रेमियों। तो पिछले भाग में हम बता रहे थे अर्जुन जी का देवलोक में जाना। देवलोक में जब उनका एक वर्ष पूरा हो गया था तो वापसी में वो देवराज इंद्र से मिले थे, जहाँ देवराज इंद्र ने उनसे आग्रह किया था कि आपको हमारी तरफ से एक युद्ध करना है। चलिए अब आगे जानते हैं क्या होता है। हम्म, देवराज अर्जुन जी के पायलट का नाम था मैथिली। तो मैथिली और श्री अर्जुन दोनों ही उस यूएफओ, उस यान में गए थे असुर लोक, और वहाँ पे अर्जुन जी ने दो पृथ्वियों को नष्ट किया था, दो पृथ्वियों के प्राणियों को। वो असुर लोग थे और निरंतर जो थे देवताओं को चुनौती देते रहते थे। उनका उद्देश्य यही था कि पृथ्वी को कैप्चर करना है। तब अर्जुन जी ने देवताओं और जितने भी अस्त्र शस्त्र उन्होंने प्राप्त किए थे उनकी सहायता से इन सब लोगों को हराया था। इसके अलावा भी हमारे ग्रंथों में बहुत बार उल्लेख मिलता है कि असुरों ने देवताओं के ऊपर चढ़ाई चढ़ कर दी, हमला बोल दिया और देवता सहायता के लिए विष्णु जी के पास या भगवान शिव के पास पहुँचे। इस प्रकार की आपने कहानियाँ बहुत सुनी होंगी और ये आज भी घटित हो रही हैं। वो हमको दिखाई नहीं देती हैं और जो दिखता भी है तो हम उसको पहचान नहीं पाते हैं, क्योंकि आसमानों में बहुत बार ऐसे ऐसे रंग देखने को मिलते हैं जो हमारी समझ से परे होते हैं। तो वो कुछ ऐसी ही देव दैवीय घटनाएँ होती हैं जो हमारी कल्पना से परे हैं। तो दोस्तों बात करते हैं इस संगम युग से आगे की। वर्तमान में जो समय चल रहा है इसको हम संगम युग बोलते हैं। मेरी गणना अनुसार 2018 23 मार्च को कलयुग समाप्त हो चुका है। अब जो ये चल रहा है ये सतयुग है, पर कलयुग का भी प्रभाव है। तो ये सब इसको आप कैसे देख सकते हो? आप देख सकते हो जब सुबह का टाइम होता है, जब सुबह हम बोलते हैं कि तीन बजकर चालीस मिनट से लेकर सुबह छः बजे का जो समय होता है उसमें अंधेरा होता है, पर वो नया दिन होता है। होता अंधेरा है पर वो दिन नया चढ़ चुका होता है। तो ये वाला जो वो समय है, ये वो समय है, इसको संगम युग बोलते हैं। इसमें आपको सतयुगी लोग बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे और कलयुगी लोग भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इनके आपस में भयंकर युद्ध होंगे।
क्यों होंगे? कलयुग चाहता है कि उसकी सत्ता जाए नहीं और सतयुग चाहता है कि उसका समय आ चुका है तो ये सत्ता अब मुझे प्राप्त होनी चाहिए। ये ठीक वैसा है जब सतयुग ख़त्म हुआ था तो सतयुग ऋषि ने अपनी सत्ता वहीं पर विराम देकर उसे किसी दूसरे को समर्पित कर दिया था। तो अब बात आती है यहाँ पर, तो अब बारी है सतयुग ऋषि की, यानी ऋषि बृहस्पति की। सतयुग के जो कर्ता धर्ता है, मालिक हैं, वो बृहस्पति देव हैं। तो अभी समय है बृहस्पति देव का, वो कलयुग से सत्ता छीनेंगे और सतयुग की स्थापना करेंगे। तो सतयुग में क्या होता है, कुछ निशानियाँ मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, सतयुग में पूरी जनसंख्या जो होती है वो पूरी धरती की जनसंख्या है तैंतीस करोड़। ये वही तैंतीस करोड़ संख्या है जो जिसको आगे चल के हम तैंतीस करोड़ देवी देवता बोलते हैं। ये वही तैंतीस करोड़ होते हैं जो पूरे सतयुग में इनकी संख्या तैंतीस करोड़ ही रहती है। और जो इनके कपड़े, यानी कि जो हमारा शरीर है, वर्तमान शरीर जैसा हम आज देख रहे हैं, ये शरीर वैसा नहीं रहेगा, ये शरीर में बदलाव आ जाएगा। और ऐसा क्यों कि बदलाव क्यों आएगा? तो बदलाव इसलिए आएगा क्योंकि अब जो धरती घूम रही है, इसका जो साउंड वेव्स हैं, उसके अकॉर्डिंग हमारा शरीर पर्याप्त नहीं है, इसमें बदलाव होना चाहिए और ये देवता लोग इसमें बदलाव करेंगे। दूसरी निशानी है कि ये शरीर कभी ख़राब नहीं होते। सतयुग में जितने भी ये तैंतीस करोड़ शरीर होते हैं वो ख़राब नहीं होते। अगर हल्का फुल्का कोई उनको चोट वोट लग जाए या घाव लग जाए तो वो तुरंत ही ठीक हो जाते हैं। इनको शादी करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, ना इनकी कभी मृत्यु होती है, ये लोग जीवित ही रहते हैं। और इनका क्या सिस्टम रहता है, जैसे मान लीजिए अभी आप जिस शरीर में हैं, थोड़े टाइम बाद आपको लगेगा कि अब मैं ऊब गया हूँ इस शरीर में रह के, मुझे सामने वाला शरीर चाहिए, ये थोड़ा ज़्यादा सुंदर है। अब वो बच्चे का हो या किसी महिला का या किसी बूढ़े का, तो वो क्या करता है, इस शरीर से निकल के उस शरीर में प्रवेश कर लेता है, राइट। हमारे घर, हमारी ज़मीनें, हमारी कारें, ये सब ऐसी होंगी आ, साझी, यानी कि इस पे अधिकार किसी का नहीं होगा, पर वो सबकी होंगी।
मान लीजिए अभी मेरे को आपका घर पसंद है तो मैं आपके पास आऊँगा, निवेदन करूँगा कि आ, मुझे आपका घर अच्छा लग रहा है, कृपया आप मुझे इसमें रहने दें। तो आप क्या करेंगे, आप आ, बिल्कुल आदरपूर्वक मेरा स्वागत करेंगे और वो घर जस का तस छोड़कर आप किसी दूसरे घर में चले जाएँगे जो आपको पसंद होगा। ठीक ऐसे ही जो हमारे कारें तो नहीं होंगी, हमारे पास होंगे जहाज़, तो जिसको जो जहाज़ पसंद होगा वो उससे वो जहाज़ ले लेगा। और कहीं कोई लड़ाई नहीं होगी, कहीं कोई झूठ नहीं होगा, कहीं भी कोई क्राइम नहीं होगा। और जहाँ क्राइम नहीं होता है वहीं पर उसी को तो सतयुग बोलते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया उनके बारे में। और अब बात करते हैं हमारे शरीर के बारे में कि इसमें ऐसा क्यों है। एक तो आप, मैंने आपको कारण दे दिया है कि ये शरीर उसकी साउंड वेव को पचा नहीं पाएगा, एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, उसके अनुसार ढल नहीं पाएगा। दूसरा क्या है कि हमारे शरीर में इतनी, हमारे डीएनए और आरएनए में इतनी खामियां आ गई हैं, इतने इसमें मिक्सिंग कर दी जा चुकी है कि ये शरीर को सतयुग में आगे ले जाया नहीं जा सकता इन कपड़ों को, तो इसलिए नए कपड़े बनाए बनाए जाएंगे। एक मुझे उदाहरण याद आता है महाभारत से। आपको याद होगा जब पांचों पांडव जुए में हारने के बाद जंगलों में गए थे, तो अर्जुन जी तो चले गए थे देवलोक, तो चारों भाई और द्रौपदी नारायण आश्रम में आकर रुके थे उत्तराखंड में हमारे। तो उस नारायण आश्रम में ऐसे ही तीनों भाई युधिष्ठिर जी, नकुल जी और सहदेव जी के साथ में देवी द्रौपदी तो नारायण आश्रम में थी, पर भीमसेन घूमने निकले थे। और जब वो घूमने निकले थे तो उन्हें मार्ग में हनुमान जी मिले थे। तो जब हनुमान जी ने उनका मार्ग रोका और उनकी आपस में बातचीत हुई और जब परिचय हुआ, हनुमान जी ने अपना परिचय दिया भीम को, तो भीमसेन ने उनसे आग्रह किया कि मुझे आपका वो त्रेता युग वाला ही रूप देखना है। तो हनुमान जी ने मना कर दिया था कि वो कि उस शरीर की अपनी कुछ सीमाएं हैं, उस अलौकिक शरीर को मैं आपको नहीं दिखा सकता, इसलिए उन्होंने वो शरीर को नहीं दिखाया था। जो उन्होंने शरीर दिखाया था वो द्वापर युग के अनुसार ही उनको दर्शन कराए थे, अगर आपको याद होगा। इस बात को सीरियल में भी कवर किया गया था।
और आप अगर इस पूरे विस्तार, इस घटना को विस्तार में पढ़ना चाहते हैं तो आपको महाभारत लानी होगी, संपूर्ण महाभारत, पूरा ग्रंथ, जिसको कि हम पांचवा वेद भी बोलते हैं। तो अब बात करते हैं पुनः इन शरीरों की, इन कपड़ों की, शरीर रूपी कपड़ों की, ये कैसे ख़त्म होंगे। तो ये ख़त्म होंगे प्राकृतिक आपदाओं से, हवा से, पानी से, आग से और युद्ध से और भूकंप। ये इन पांच प्राकृतिक चीज़ों से समाप्त होंगे। और जो कुछ शरीर बच जाएंगे, यानी कि जो संख्या बचेगी वो वो रहेगी हम मानवों की तैंतीस करोड़। फिर जैसे जैसे हम मानव इन तैंतीस करोड़ में कोई व्यक्ति जैसे जैसे ये शरीर छोड़ता जाएगा, उसको देवराज इंद्र द्वारा नया शरीर दे दिया जाएगा जो सतयुग के अनुसार होगा। और अब आने वाले ये अड़तालीस सौ वर्षों में यही तैंतीस करोड़ आत्माएं रहेंगी पूरे सतयुग में, ना कम ना ज़्यादा। और जब ये सतयुग समाप्त होने को आएगा तब एक आत्मा ऊपर से आएगी विष्णु लोक से। वो क्यों आएगी? वो वहाँ पर ब्रह्मा जी को बात करते हुए सुनती है जब ब्रह्मा जी इनकी प्रशंसा करते हैं इस धरती लोक की। तो ये सारा एक नियति का खेल है, यानी कि एक आत्मा को इस धरती पर भेजना है तो अब कैसे भेजें, तो उसमें कर्म उत्पन्न करना पड़ता है। किसी आत्मा के अंदर अब कैसे कर्म उत्पन्न किया जाए, तो सामने खड़े होके ब्रह्मा जी बहुत प्रशंसा करते हैं इस धरती लोक की, इसमें बड़े बड़े फूल, सुंदर फूल, और इसका जो सतयुग में वातावरण रहता है वो रहता है ना बहुत ज़्यादा गर्म ना बहुत ज़्यादा सर्द, सामान्य वो सब वातावरण रहता है। फूलों के आकार बदल जाते हैं, क्योंकि इस पूरे सतयुग में ये जितने भी तैंतीस करोड़ लोग होते हैं ये विज्ञान के बहुत ऊपर चरम पर होते हैं। बहुत सी नई प्रजातियों का आविष्कार होगा, पुरानी प्रजातियां ख़त्म कर दी जाएंगी, चाहे वो जीव जंतु हो, पेड़ पौधे हों, फल फूल, इन सब के आकार बहुत बढ़ जाएंगे। और मानवों के जो ये तैंतीस करोड़ मानव होंगे, इनकी ऊंचाई होगी लगभग अट्ठाईस फीट से लेकर बत्तीस फीट तक जी, और इनकी आयु होगी चार सौ वर्ष। ये लोग चार सौ वर्ष तक एक शरीर में रहेंगे, उसके बाद फिर ये दूसरा शरीर, यानी कि आपस में ही बदलते रहेंगे। तो ये बारह बार ऐसा होगा, क्योंकि प्रत्येक युग में एक आत्मा बारह मानव शरीर धारण करती है।
प्रत्येक आत्मा एक युग में बारह मानव शरीर धारण करती है। उस बारह मानव शरीर धारण करने के बाद उसके कर्म अनुसार कि उसे दोबारा चौरासी लाख योनियों में भेजना है, देवलोक में भेजना है या मुक्ति प्राप्त करना है। तो वर्तमान में जो अभी ये युग चल रहा है, संगम युग, इसके ख़त्म होने के बाद निन्यानवे लाख ऐसी आत्माएँ होंगी जिनको मुक्ति प्राप्त होगी, मोक्ष जिसको आप बोलते हैं। निन्यानवे लाख आत्माओं को मुक्ति प्राप्त होगी, तैंतीस करोड़ आत्माओं को दोबारा से जन्म मिलेगा सतयुग में। इसके अलावा जितनी भी आत्माएँ हैं उन सब का तो भगवान मालिक है, उनका क्या होगा भगवान ही जाने। ये सब सजा के पात्र हैं, इन सबको असुर लोक मिलेगा। बहुत सी आत्माओं को असुर लोक, बहुत सी आत्माओं को दोबारा से चौरासी लाख योनियों में भेजा जाएगा, क्योंकि ये आत्माओं ने यहाँ तक का जो सफ़र तय किया है, मर मर के मर मर के आप पहुँचे हो मानव जीवन में, और मानव जीवन में पहुँचते ही आपने तबाही मचाना चालू कर दिया है संसार में। तो इन दोनों, इन सब आत्माओं को दोबारा से इसलिए भेजा जाता है ताकि आपके माइंड में जो जितनी भी पुरानी यादें हैं वो सब समाप्त हो जाएं, जो भी आपकी आदतें हैं वो धीरे-धीरे सब समाप्त हो जाएं। क्योंकि हम जैसे जैसे जो जन्म लेते रहते हैं या जो भी हम बात करते हैं, जो भी हमारे एक्सपीरियंसेस होते हैं वो हमारे अंदर सेव होते रहते हैं हमारी मेमोरी में। तो चौरासी लाख योनियों में इसलिए भेजा जाता है कि इन सारी मेमोरीज धीरे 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 उनकी पुरानी मेमोरीज बिल्कुल साफ़ हो जाएं और बिल्कुल आप एक पवित्र आत्मा बन के बाहर आते हैं। फिर आपको दोबारा से मानव जन्म दिया जाता है।